दोस्तों, क्या आप एक Coin कलेक्टर हैं, आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए नोट और सिक्के, तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार एप्लीकेशन को। ये बेस्ट न्यूमिस्मेटिक एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर, जहां पर बहुत सारे कॉइन्स और नोट अवेलेबल है, चाहे वो मुगल हो, एंशंट हो, ब्रिटिश इंडिया के कॉइन्स हो, रिपब्लिक ऑफ इंडिया के कॉइन्स हो, एरर कॉइन्स हो, या आप कलेक्शन करते हैं नोट्स का, यहाँ पर error notes, Republic of India के नोट्स, ब्रिटिश इंडिया के नोट्स अवेलेबल है। तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार ऐप को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करूंगा top five rare coins of India के बारे में। दोस्तों ये मेरे एक चैनल की सीरीज है जिसमें मैं top ten rare coins of India, top five rare coins of India इस तरह से कवर करता हूं। आज की इस वीडियो में जो टॉप फाइव कॉइन्स के बारे में बताने वाला हूं, इसमें ब्रिटिश इंडिया के सिक्के भी हैं, कुछ रिपब्लिक इंडिया के सिक्के भी हैं, कॉमेमोरेटिव कॉइन्स भी इसमें अवेलेबल है। तो पांच ऐसे भारतीय सिक्कों के बारे में बताने वाला हूं जो कि वैल्यूएबल है और रेयर माने जाते हैं, इसलिए वीडियो को आप पूरा एंड तक देखें। अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं कीमती भारतीय सिक्कों के बारे में जानकारी के लिए तो ये वीडियो आपको पूरा एंड तक देखना चाहिए। बहुत सारे ऐसे मेरे कलेक्टर्स हैं जो top five rare coins of India की वीडियो को काफी ज्यादा पसंद करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरे चैनल की सीरीज पसंद आती है top ten coins of rare India के बारे में, top five rare coins of India के बारे में, तो इस वीडियो को दोस्तों आप जरूर से लाइक करें। वीडियो को लाइक करते हैं तो दोस्तों आगे वीडियो बनाने में और ज्यादा अच्छा लगता है। और कमेंट जरूर करा करें कमेंट बॉक्स में, क्या आपको चैनल के बारे में क्या अच्छा लगता है, आपको मेरी वीडियो के माध्यम से क्या सही लगता है, क्या सही नहीं लगता है, ये सारी चीजें आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताया करें। तो अब वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं top five rare coins of India के बारे में जो कि हाई वैल्यू के हैं और अगर वो आपको मिलते हैं तो मार्केट वैल्यू आज की डेट में उनकी क्या चल रही है, ये सारी चीजें भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी।
तो दोस्तों शुरू में मैंने सोचा था क्या आज की इस वीडियो में top five rare coins of India cover करता हूं, फिर मुझे लगा क्या वीडियो थोड़ी डिटेल में बनानी चाहिए, तो मैंने सोचा पांच कॉइन्स और कवर करते हैं, top ten rare coins of India कर लेते हैं आज की इस वीडियो में और जानेंगे दस भारतीय ऐसे सिक्कों के बारे में जो आज की डेट में काफी ज्यादा वैल्यूएबल और कीमती है। दोस्तों इन दस Coin के अलावा भी हजारों लाखों ऐसे सिक्के हैं जो बहुत ज्यादा वैल्यू के हैं। अगर आप थोड़ा बारीकी से अध्ययन करेंगे, अगर आप मुगल कॉइन्स पर या दिल्ली सल्तनत के सिक्कों पर या ब्रिटिश काल के सिक्कों पर अध्ययन करेंगे तो आप देखेंगे कि हजारों की संख्या में ऐसे Coin है जिनकी कीमत लाखों रुपए से ज्यादा है। मुगल काल के बहुत सारे ऐसे सिक्के हैं जिनकी कीमत लाखों करोड़ों रुपए में जा चुकी है। जब आप कॉइन्स में थोड़ा सा डिटेल में अध्ययन करेंगे तब आपको पता चलेगा। तो आप ये मत समझना कि सिर्फ ये दस Coin ही है मोस्ट वैल्यूएबल जो मैं बता रहा हूँ, इनके अलावा भी बहुत सारे ऐसे सिक्के हैं जो अपने आप में बहुत ज्यादा वैल्यू रखते हैं। तो मैंने फिलहाल दस Coin कवर करे हैं जिनकी अच्छी वैल्यू है।
तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखें। और दोस्तों चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा के सेलेक्ट करें ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और ऐसी वीडियो को दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है लाइक कर दिया करें, क्योंकि ऐसी वीडियो को बनाने में काफी मेहनत लगती है, काफी रिसर्च लगती है। ऐसी वीडियो को, एक वीडियो को बनाने में काफी दिन की रिसर्च लगती है, तो लाइक जरूर कर दिया करें दोस्तों। बात करते हैं दोस्तों पहले कॉइन की, कौन सा कॉइन वैल्यूएबल है और आप कलेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर दोस्तों ये जो कॉइन आप देख रहे हैं ये है बंगाल प्रेसिडेंसी कलकत्ता मिंट का कॉपर आधा आना कॉइन। कॉइन के ओवर्स और रिवर साइड क्या लिखा है वो भी आप अच्छे से समझ लीजिए। कॉइन के over side value in Persian and Nagari language में लिखा हुआ है, और अगर कॉइन के रिवर साइड अगर आप देखेंगे तो value in English and Bengali. इस तरह के आधा कॉइन आज की डेट में मिलने काफी ज्यादा दुर्लभ होते हैं और इनकी वैल्यू आपको जानकर थोड़ी सी हैरानी भी हो सकती है कि आज की डेट में इन कॉइन की वैल्यू कितनी ज्यादा हो चुकी है। कॉइन के वजन की बात करें तो ऐसे कॉइन का वजन लगभग साढ़े बारह ग्राम के आसपास होता है, 12.24 ग्राम वजन का होता है, और इनका जो साइज है वो है 27 mm के आसपास, और शेप सर्कुलर देख सकते हैं आप। तो अगर कीमत की बात करें ऐसे आधा आना जो बंगाल प्रेसिडेंसी में बनाए गए थे 1831 से 1835 एडी के बीच में, ऐसे कॉइन की कीमत 2 से 3 हजार रुपए के बीच में चल रही है आज की डेट में। इस तरह के कॉइन मिलना काफी ज्यादा दुर्लभ है और इस तरह के कॉइन कलेक्टर्स अपने कलेक्शन में रखना काफी ज्यादा पसंद करते हैं। दूसरा कॉइन है दोस्तों मैसूर Tipu Sultan. अगर आप हिस्ट्री के थोड़े जानकार हैं या आपने हिस्ट्री पहले कभी पढ़ी है तो आपको Tipu Sultan के बारे में पता ही होगा, नाम आपने सुना होगा Tipu Sultan. Tipu Sultan के ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं कॉपर कॉइन, ये कॉपर कॉइन 21 ग्राम वजन के हैं, इक्कीस पॉइंट सेवन एट अठहत्तर, इक्कीस पॉइंट अठहत्तर ग्राम वजन के सिक्के हैं। और Tipu Sultan के ये बड़े वाले कॉइन रेयर कैटेगरी में आते हैं। Tipu Sultan के छोटे कॉइन्स भी आते हैं जो भी वो भी अच्छी वैल्यू के होते हैं, करीब करीब सात सौ आठ सौ रुपए की वैल्यू के वो भी होते हैं। लेकिन ये जो 20 ग्राम से ऊपर के वजन जो के जो कॉइन आते हैं Tipu Sultan के, ये रेयर माने जाते हैं। इसमें डुप्लीकेट कॉइन भी मार्केट में काफी ज्यादा देखने को मिलते हैं। जब आप ये सिक्का कलेक्ट करने की सोचेंगे तो आप देखेंगे क्या इसमें डुप्लीकेट सिक्के भी देखने को मिलते हैं मार्केट में। क्यों? क्योंकि ये कॉइन रेयर है, कॉपर का कॉइन है। Tipu Sultan के इस तरह के कॉइन सत्रह सौ सतासी से और 1799 एडी के बीच में बनाए गए थे और ये कॉपर 2 पैसा कॉइन है और ये पट्टन मिंट का कॉइन है दोस्तों। इस तरह के कॉइन, ये बड़ा वाला कॉइन मेरे कलेक्शन में भी था। स्क्रीन पर ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये सभी Tipu Sultan के कॉइन है और उसमें जो बिग कॉइन देख रहे हैं ये यही वाला कॉइन है जिसके बारे में बता रहा हूँ। ये कॉइन मेरे कलेक्शन में भी था, लेकिन कंडीशन अच्छी ना होने की वजह से मैंने ये सेल कर दिया है कलेक्टर को। अगर ऐसे कॉइन की बात करें Tipu Sultan के जो बड़े वाले कॉइन आते हैं जिनके ऊपर एलिफेंट बना होता है, तो ऐसे कॉइन की कीमत चली जाती है दोस्तों पंद्रह हजार रुपए से लेकर बीस हजार रुपए तक। क्यों? क्योंकि ये रेयर कैटेगरी के हैं कॉपर Coin Tipu Sultan के। तो अगर आपके पास भी Tipu Sultan के इस तरह के कॉइन है तो पहले आप वो चेक कराएं क्या वो कॉइन आपका ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है। अगर ओरिजिनल है तो एक रेयर कॉइन है, कीमत मैंने बताई आपको पंद्रह से बीस हजार रुपए कॉइन है की कीमत अभी चल रही है मार्केट वैल्यू। तो अब अगले तीसरे कॉइन के बारे में जानते हैं दोस्तों। इस कॉइन के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। स्क्रीन पर दोस्तों जो कॉइन देख रहे हैं ये आप मेरे कलेक्शन का ही देख रहे हैं। कॉइन की वैल्यू जानकर भी काफी हैरानी होगी आपको। ये कॉइन एक ऑक्शन में भी बिका था काफी अच्छी खासी कीमत में। दिल्ली में एक ऑक्शन लगा था दोस्तों, ये मुझे कंफर्म नहीं है वो क्लासिकल न्यूमिस्मेटिक गैलरी का था या मरुधर आर्ट्स का ऑक्शन था, लेकिन ऑक्शन से दो दिन पहले ये कॉइन मेरे पास आया था। दिल्ली के कलेक्टर हैं, एक मेरे फ्रेंड भी हैं वो, उन्होंने मुझे कॉइन ऑफर किया था कि सर ये कॉइन आप ले लो और ये कॉइन आपको ऑक्शन में भी देखने को मिलने वाला है, अभी ये जो एक दो दिन बाद ऑक्शन लगेगा। मैंने उनसे प्राइस पूछी कितने का, तो उन्होंने मुझे सिक्स थाउजेंड रुपीज इसके प्राइस बताए। मैंने उनको कुछ एडवांस दे दिया कि ठीक है ये कॉइन मैं आपसे परचेज कर रहा हूँ। फिर जब मैं ऑक्शन अटेंड करने गया तो वहां पर ऑक्शन में ये कॉइन मेरे सामने करीब करीब साढ़े नौ हजार रुपए की कीमत में बिका था। तो मुझे देखकर थोड़ा अच्छा लगा कि हाँ ठीक है, मैंने सही कीमत में ये कॉइन बाय कर लिया है। और ऑक्शन में काफी सारे कलेक्टर्स बैठे थे जो बिड लगा रहे थे उस कॉइन की, बोली लगा रहे थे। तो साढ़े नौ हजार रुपए की कीमत में ये कॉइन जो आप देख रहे हैं ये बिका था। अब इस कॉइन के डिटेल में जानते हैं कॉइन है किस तरह का कॉइन। तो ये दोस्तों Maurya-Sunga डायनेस्टी का कॉइन है और इस तरह के कॉइन 300 से 200 बीसी के आसपास बनाए गए थे, समझे दोस्तों आप। और ये Copper Kakani Coin इसको कहा जाता है। काफी लोग इसको A Pair of coins भी बोलते हैं। इस तरह के जॉइंट कॉइन होते हैं। आप इसमें देखेंगे दो कॉइन आपको आपस में जुड़े हुए दिखेंगे। और देखेंगे यहाँ पर कॉइन के ओवर साइड देखेंगे तो एलिफेंट लेफ्ट की तरफ देख रहा है। और इस तरह की जो कॉइन है ये काफी ज्यादा रेयर माने जाते हैं, क्योंकि आज की डेट में इस तरह के जो कॉइन है, जो कॉइन 300 और 200 बीसी के आसपास जो कॉइन बने हो, और आज की डेट में इस तरह के कॉइन अपने आप में काफी बड़ी बात होती है। इस तरह के कॉइन को काफी ज्यादा संभाल कर और सेफली रखना पड़ता है। क्यों? क्योंकि अगर ये कॉइन गिरते हैं डैमेज होने से बचाना पड़ता है। ऐसे कॉइन गिरते हैं और गिरने से अगर इसके दो टुकड़े हो जाते हैं, दो हिस्सों में बट जाता है कॉइन, तो ये कॉइन खराब हो जाता है, फिर डैमेज हो जाता है। क्योंकि बीच में जो जॉइंट है वो आप देखेंगे वो काफी इतना हैवी नहीं है क्या वो गिरने से कॉइन को बचाए, तो ऐसे कॉइन को काफी सेफली रखना होता है। ऐसे कॉइन के अगर वजन की बात करें तो ऐसे कॉइन लगभग पांच से छह ग्राम वजन के सिक्के होते हैं। घिसने से भी कॉइन के वजन में ऊपर नीचे का नीचे का डिफरेंस देखने को मिलता है। तो लगभग पांच से छह ग्राम का वजन आप मान के चलिए ऐसे कॉइन का। तो जैसे मैंने बताया सेफली रखना पड़ता है। कीमत की बात करें तो ऐसे कॉइन की कीमत आठ छह हजार रुपए से लेकर नौ हजार रुपए के बीच में चल रही है आज की डेट में। अब अगले कॉइन की बात करते हैं दोस्तों। अभी कुछ दिन पहले मैंने, आपने मेरा देखा होगा, मैंने सातवाहन डायनेस्टी के कॉपर Coin की वीडियो बनाई थी और मैंने बताया था वो कॉइन काफी वैल्यूएबल है, रेयर है। लेकिन सातवाहन डायनेस्टी के आज की इस वीडियो में कवर कर रहा हूं सिल्वर Coin सातवाहन डायनेस्टी के, और ये पोर्ट्रेट कॉइन है। अगर आप देखेंगे सिल्वर पोर्ट्रेट टाइप इस तरह के ये जो कॉइन है सातवाहन डायनेस्टी में, जो कि लगभग मैं आपको बता दूं 115 से 145 एडी के बीच में बनाए गए थे। और इस तरह के जो पोर्ट्रेट वाले सातवाहन डायनेस्टी के कॉइन होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो ओवर साइड जो कॉइन की है वहाँ पर किंग का आपको पोर्ट्रेट देखने को मिलेगा और कॉइन के रिवर्स साइड आपको उज्जैनी सिंबल के साइन देखने को मिलेंगे, जो कि आप रॉयल सिंबल भी कह सकते हो सातवाहन डायनेस्टी के। तो सातवाहन डायनेस्टी की कॉपर के अलावा सिल्वर कॉइन्स भी आज की डेट में काफी ज्यादा वैल्यूएबल है। अगर इन सिल्वर कॉइन्स की बात करें सातवाहन डायनेस्टी के, तो ये कॉइन आठ से दस हजार रुपए की कीमत में होते हैं आज की डेट में। तो ये कलेक्टेबल है। जब भी मैं कॉइन एग्जीबिशन में जाता हूँ तो दोस्तों मैं सोचता हूँ ये कॉइन भी खरीद लूँ, वो भी खरीद लूँ, लेकिन हाथ थोड़ा रोक कर चलना पड़ता है क्योंकि ऐसे कॉइन्स में इन्वेस्ट ज़्यादा करना पड़ता है। तो इसलिए मैं थोड़ा सा अपना हाथ रोक लेता हूँ, नहीं तो मन तो मेरा ये भी करता है कि कलेक्शन के लिए ये कॉइन भी ले लूँ, ये खरीद लूँ। बहुत सारे कॉइन्स ऐसे हैं जो खरीदने का मन करता है, लेकिन हाथ रोक कर थोड़ा चलना पड़ता है। हालांकि आपने मेरा कलेक्शन देखा है, आज की डेट में भी काफ़ी अच्छा मेरा कलेक्शन अभी फिलहाल है। तो ऐसे कॉइन की जो सातवाहन डायनेस्टी के इस तरह के सिल्वर कॉइन जो है, जो पोर्ट्रेट वाले होते हैं, उनकी कीमत भी आठ से दस हजार रुपये अभी चल रही है। अब अगले कॉइन की बात करते हैं दोस्तों। अगला कौन सा ऐसा वैल्यूएबल कॉइन है जो आपको कलेक्ट करना चाहिए या अगर आपके पास है तो आज की डेट में उसकी कीमत क्या चल रही है। तो पांचवें नंबर पर जो है top five top ten rare coins of India की लिस्ट में जो पांचवें नंबर का जो RARE COIN है उसके बारे में बात करते हैं। स्क्रीन पर दोस्तों जो कॉइन आप देख रहे हैं अठारह सौ चौंतीस का हाफ आना Bombay Presidency. अठारह सौ चौंतीस का ये हाफ आना काफी ज्यादा रेयर है। अगर ये कॉइन अच्छी कंडीशन में होता है तो इसकी बहुत ज्यादा वैल्यू आपको मिल सकती है। दोस्तों मैं जितनी बार भी एग्जीबिशन में गया हूँ ये कॉइन मैंने अच्छी कंडीशन में तलाश करने की, ढूंढने की कोशिश की है, लेकिन कभी ये कॉइन मुझे अच्छी कंडीशन में नहीं मिला है। किसी भी कंडीशन में ही देखने को मिलता है कॉइन। अच्छी कंडीशन के प्राइस काफी ज्यादा हाई होते हैं। ऐसे कॉइन अगर एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में आपके पास भी है तो वो मैं अपने कलेक्शन के लिए बाय करना चाहूंगा आपसे। अगर ऐसे कॉइन की कीमत की बात करें तो फाइन कंडीशन से लेकर और यूएनसी तक ऐसे कॉइन की कीमत चली जाती है पच्चीस सौ रुपए से लेकर और तीस चालीस हजार रुपए तक। तीस चालीस हजार रुपए यूएनसी कंडीशन में। यूएनसी कंडीशन में मिलना काफी ज्यादा दुर्लभ होता है ऐसा सिक्का। तो एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में भी अगर आपके पास ये सिक्का है तो आपको काफी अच्छी खासी वैल्यू मिल सकती है। और ये कॉइन मैं भी एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में कलेक्ट करने की सोच रहा हूं, तो अगर आपके पास है तो आप मुझे मेरे ईमेल पर संपर्क कर सकते हैं। अब बात करते हैं नंबर सिक्स पोजीशन पर कौन सा कॉइन है जो काफी ज्यादा वैल्यूएबल है। दोस्तों स्क्रीन पर जो कॉइन आप देख रहे हैं ये है मुगल बादशाह हुमायूं का Silver Shahrukhi Coin, जो कि आगरा मिंट में ढाला गया था। इस तरह के Silver शाहरुखी बाबर और हुमायूं के शासनकाल में देखने को मिलते हैं। और इस तरह के कॉइन आप देखेंगे क्या फिफ्टी परसेंट फोर्टी परसेंट घिसे हुए ही आपको दिखेंगे सिल्वर के। ये काफी पतले कॉइन होते हैं। और इन कॉइन के अगर वेट की बात करें तो ऐसे कॉइन का वजन जो होता है साढ़े चार से पांच ग्राम के आसपास होता है।
हुमायूं की इस तरह की Silver Shahrukhi जो Coin होते हैं, इस तरह के Coin काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं और ये कलेक्टेबल होते हैं। कीमत की बात करें तो ऐसे Coin की जो बाबर हुमायूं की इस तरह की Silver Shahrukhi जो आती है, ऐसे Coin की कीमत करीब करीब आठ से दस ग्यारह हजार रुपये तक चली जाती है। अब मैं आपको जो बात बताने वाला हूं वो चीज़ आप अच्छे से समझें। दोस्तों, मुगल शहजादे जितने भी हुए हैं जो बादशाह नहीं बन पाए थे, जो आपसी जंग में, आपसी युद्ध में एक दूसरे से लड़कर मारे गए थे, लेकिन जो वो अलग अलग जगह के सूबेदार थे तो उनके Coin भी देखने को मिलते हैं। आपने देखा होगा क्या औरंगजेब के बेटों के Coin भी देखने को मिलते हैं और जहांगीर के बेटों के सिक्के देखने को मिलते हैं, क्योंकि इन सब के ऐसा नहीं है कि एक ही इनके बेटे थे, इनके तीन चार बेटे होते थे और जो गद्दी के लिए आपस में युद्ध करते थे, लड़ाई करते थे, वो सभी शहजादे होते थे और वो जहां पर भी अलग अलग जगह पर होते थे उनके अपने नाम के सिक्के भी देखने को मिलते थे। आप ये कह सकते हो कि अपने नाम के सिक्के इस तरह इसलिए भी चलवाए जाते थे क्या आ, गद्दी पे अपना अधिकार दिखाने के लिए, या जिस जगह के वो सूबेदार होते थे तो वहां पर कुछ अपने सिक्के ये इशू किया करते थे, चलाते थे, जो आज की डेट में ऑक्शन में देखने को मिलते हैं। जैसे काम बख्श है, मुराद बख्श है, या और भी बहुत सारे ऐसे शहजादे हुए हैं मुगल मुगल शहजादे जितने हुए हैं उनके सिक्के आज की डेट में रेयर हो चुके हैं और लाखों रुपए की कीमत में भी जा चुके हैं बहुत सारे मुगल शहजादों के सिक्के। कुछ दिन पहले मैंने आपको एक मुगल शहजादे का सिक्का दिखाया था, वो काम बख्श का सिक्का मैंने आपको दिखाया था, जो कि काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल था। और ऐसे Coin अगर बहुत अच्छी कंडीशन में आपको मिलते हैं तो आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं कितनी ज़्यादा उसकी वैल्यू आपको मिल सकती है। लेकिन कॉइन्स पर बारीकी से स्टडी करना होता है। अगर आपके पास कोई इस तरह का मुगल सिक्का है तो आप पहले उसे किसी नुमिस्मेटिस्ट, किसी Coin एक्सपर्ट को चेक कराइए, किसी एग्जीबिशन ऑक्शन में लेकर जाइए, वहां पर चेक कराइए उस Coin को, क्या उस Coin पर एक्चुअल में लिखा क्या है, कौन सी मिंट में वो सिक्का बना हुआ है, क्या हिजरी उस पर लिखी हुई है और किस बादशाह का उस पर नाम लिखा हुआ है Coin पर। तो मुगल शहजादे जितने भी हुए हैं सभी के Coin आज की डेट में रेयर है और बहुत सारे ऐसे मुगल शहजादे हैं जिनकी Coin की कीमत लाखों रुपए में जा चुकी है। तो यही चीज आपको एक इंपॉर्टेंट बात आपको बतानी थी। अब बात करते हैं रिपब्लिक इंडिया के कुछ मोस्ट वैल्यूएबल 50 पैसे Coin के बारे में, जो आप कलेक्ट करेंगे आज की डेट में। हालांकि मिलने दुर्लभ है, बहुत ज़्यादा मिलते ही नहीं है, इतने ज़्यादा रेयर है ये। ये इतने ज़्यादा रेयर है क्या इंटरनेट पे इनकी फ़ोटो भी अवेलेबल नहीं है आज की डेट में, इतने ज़्यादा रेयर है ये। वो कौन से है 50 पैसे? अगर आप कलेक्ट करते हैं उन्नीस सौ सत्तावन का 50 पैसे का Coin Bombay Mint का, तो ये आपको बहुत ज़्यादा अच्छी खासी वैल्यू दे सकता है। आज की डेट में भी इसकी कीमत करीब करीब पचास से साठ हज़ार रुपये चल रही है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कुछ टाइम बाद इसकी कीमत एक लाख रुपए से भी ऊपर चली जाएगी। पाँच दस साल बाद शायद हो सकता है, या हो सकता है कुछ टाइम बाद।
क्योंकि आज की डेट में ही सिक्का मिलना इतना ज़्यादा दुर्लभ है, तो आगे जाकर तो सीधी सी बात है कितना ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि कलेक्टर्स बढ़ेंगे, डिमांड बढ़ेगी, लेकिन सप्लाई तो नहीं बढ़ पाएगी ना, जितने कॉइन्स हैं उतने ही अवेलेबल रहेंगे। तो जब कलेक्टर्स बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे, सिक्के की डिमांड भी होगी, सब अपने कलेक्शन में कलेक्ट करना चाहेंगे, तो कॉइन अवेलेबल कहाँ से होंगे, तो तब उसको अच्छी वैल्यू उसकी मिलेगी। तो जिनके पास भी इस तरह के पचास पैसे हैं, अगर वो काफ़ी लंबे समय तक ऐसे कॉइन को होल्ड करके रखते हैं तो उनको फ्यूचर में बहुत अच्छा बेनिफिट मिलने वाला है। अब बात करते हैं नंबर आठ पोजीशन पे कौन सा सिक्का है जो कि मोस्ट वैल्यूएबल है और कलेक्टेबल है। नंबर सेवन पोजीशन पे मैंने आपको बता दिया है रिपब्लिक इंडिया का पचास पैसे का कॉइन है उन्नीस सौ सत्तावन का। अब आठवीं पोजीशन पर जो सिक्का है दोस्तों वो है अठारह सौ पिछहत्तर का हाफ आना। विक्टोरिया क्वीन के शासनकाल में इस तरह के अठारह सौ पिछहत्तर के हाफ आना के कॉइन बनाए गए थे और हाफ आना के कॉइन अठारह सौ पिछहत्तर के रेयर माने जाते हैं। आज की डेट की अगर कीमत की बात करें तो फाइन कंडीशन से लेकर और यूएनसी कंडीशन में पाँच हजार रुपये से लेकर और पचास हजार रुपये तक कीमत जाती है। अगर अठारह सौ पिछहत्तर के हाफ आने की यूएनसी कंडीशन में कीमत की बात करें तो पचास हजार रुपये तक जाती है। क्यों? क्योंकि एक रेयर कॉइन है, इतनी आसानी से नहीं मिलता है। कॉपर के कॉइन घिसते हैं समय के साथ साथ, तो कॉपर के कॉइन बहुत लंबे समय तक प्रिजर्व करना, संभाल कर रखना आसान नहीं होता है। तो यूएनसी कंडीशन में मिलना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन ये एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में भी बहुत अच्छी खासी वैल्यू दे देता है कॉइन अठारह सौ पिचहत्तर का हाफ आना। अब बात करते हैं नौवें सिक्के की। नौवीं पोजीशन पर कौन सा सिक्का है आज की इस वीडियो का, तो वो है अठारह सौ उनासी का हाफ रुपी कलकत्ता मिंट। ये हाफ रुपी विक्टोरिया एम्प्रेस के शासनकाल में बनाए गए थे और अठारह सौ उनासी का ये हाफ रुपी कलकत्ता मिंट की तरफ से ढाला गया था और ये इतना ज़्यादा दुर्लभ है क्या आज की डेट में मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और इस तरह के कॉइन ऑक्शन में देखने को मिलते हैं, जो कॉइन ऑक्शन होते हैं जिसमें कॉइन की बोली लगाई जाती है। इतनी ज़्यादा वैल्यू है आज की डेट में इस कॉइन की। कीमत की बात करें तो अठारह सौ उनासी, 1879 का ये कॉइन आज की डेट में पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर और एक लाख बीस हज़ार रुपये की कीमत रखता है। अब आप समझ सकते हैं क्या हाफ रुपी जो कि ब्रिटिश पीरियड में बनाया गया था, जो कि आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा दुर्लभ है, मुश्किल है मिलना। क्यों मुश्किल है? क्योंकि इनकी मिंटेज लो है, कम बने थे ये सिक्के, इसलिए आज की डेट में मिलने मुश्किल है। जो सिक्के आज की डेट में बने हैं, जैसे मान लीजिए अभी दो हज़ार बीस चल रहा है, मान लीजिए कोई भी सिक्का है, चाहे वो पाँच रुपये का है, दस का है या एक रुपये का सिक्का है, अगर उसके मिंटेज लो हुई है आज की डेट में, मान लीजिए कोई सिक्के दस हज़ार बने आज की डेट में पाँच रुपये के, तो भारत की जनसंख्या कितनी है? एक सौ तीस चालीस करोड़। कोई सिक्के दस हज़ार बने हैं तो इतनी बड़ी संख्या में सिर्फ वो दस हज़ार लोगों के पास सिक्का होगा। तो आप समझ सकते हैं वो रेयर सिक्का है क्योंकि सभी के पास अवेलेबल नहीं है, तो वो सिक्का कुछ टाइम बाद बहुत अच्छी खासी वैल्यू दे सकता है। और आज की डेट में भी उसकी वैल्यू ज़्यादा होगी क्योंकि वो कम बने हैं, उनकी मिंटेज लो है। ऐसा ही इस कॉइन के साथ है, ये भी रेयर है और एक लाख बीस हज़ार रुपये से उसकी ऊपर कीमत है यूएनसी कंडीशन में। सिल्वर इसका मेटल है। वजन की बात करें तो 5.83 ग्राम वजन का सिक्का है, साइज 24.30 mm, शेप सर्कुलर।
अब बात करते हैं कि 10वीं पोजीशन पे कौन सा ऐसा सिक्का है जो कि कलेक्टेबल है, और काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि सर 25 पैसे का सबसे महंगा सिक्का कौन सा है, उसके बारे में आप जानकारी दिए। तो रिपब्लिक ऑफ इंडिया के एक 25 पैसे के RARE COIN के बारे में बता रहा हूँ। स्क्रीन पर जो कॉइन आप देख रहे हैं 25 पैसे का, इस तरह के डिजाइन के कॉइन 1972 से 1990 तक बनाए गए थे। कॉपर निकल इनका मेटल है। वजन की बात करें तो लगभग 2.5 ग्राम वजन के सिक्के हैं, 2.5 ग्राम वजन के सिक्के हैं। साइज 19 एम एम, शेप सर्कुलर। अब अगर ये सिक्का आपके पास है 1980 का, ध्यान दें 25 पैसे का सिक्का 1980, Bombay Mint, ये सिक्के 3 मिनटों में बनाए गए थे, कलकत्ता, हैदराबाद और बॉम्बे। तो आपके पास होना चाहिए Bombay Mint. कीमत की बात करें तो दस हज़ार रुपये से लेकर और लगभग तीस हज़ार रुपये तक चली जाती है, डिपेंड करता है कॉइन की कंडीशन कैसी है। ये 25 पैसे का सिक्का Extremely Rare है और मिलना काफ़ी ज़्यादा दुर्लभ होता है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैंने top 10 rare coins of India के बारे में जानकारी आपको दी है। स्टार्टिंग में मैंने सोचा था वीडियो के कि 5 कॉइन की जानकारी दूं, फिर मैंने सोचा वीडियो को थोड़ा डिटेल में और थोड़ा लंबा करते हैं और 10 कॉइन की जानकारी आपको देते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो, ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो को दोस्तों 100% जरूर आपको शेयर करना है, क्योंकि लोगों तक भी पता चलना चाहिए। जो लोग ये सोचते हैं कि कॉइन बिकते नहीं है हमारे पास तो, और ये झूठ बोलते हैं पुराने सिक्के, तो सभी पुराने सिक्के नहीं बिकते हैं, जो रेयर है वो बिकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके घर में दुनिया भर के सिक्के रखे हैं, लेकिन उनमें RARE COIN भी तो होना चाहिए ना, बात ये है। तो ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं ताकि लोगों को पता चल सके क्या कौन कौन से सिक्के बिकते हैं, कौन से 50 पैसे, 25 पैसे, ये 1 रुपये के या पुराने मुगल या ब्रिटिश टाइम के सिक्के रेयर होते हैं जिनकी कीमत लाखों रुपए में होती है। आज की इस वीडियो को मैं ये खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।